फ्रेंड्स, आप हमें Unacedmy के लर्निंग ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं। Unacedmy पर सर्च कर लीजिएगा और वहाँ पर आपको मिल जाते हैं सारे कोर्सेज मनोज कुमार के नाम से, UPTET और CTET से संबंधित। तो फ्रेंड्स, फॉलो करना मत भूलिएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा CTET और टेट सामाजिक अध्ययन शिक्षण। तो फ्रेंड्स चलिएगा स्टार्ट करते हैं। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स Unacedmy पर भी विजिट कीजिएगा फटाफट से, ठीक है। चलिएगा करते हैं स्टार्ट क्वेश्चन नंबर वन से। ऋग्वेद में उल्लिखित सीता शब्द का क्या अर्थ है? हल रेखा, जनक नंदिनी, हरिप्रिया या फिर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उर्वर, उर्वर भूमि। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हो जाएगा हल रेखा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। ऋग्वैदिक काल में सबसे शक्तिशाली देवता कौन था? इंद्र, प्रजापति, वरुण या फिर विष्णु? तो कौन था भाई? इंद्र था, सबसे शक्तिशाली देवता था ऋग्वैदिक काल में। तो ए के साथ हमारा राइट आंसर चला जाता है। चलिए नेक्स्ट में देखिएगा क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मैक्स मूलर के मतानुसार आर्यों का मूल निवास कहाँ कहाँ था? मध्य अमेरिका में, एशिया माइनर, मध्य एशिया या फिर ऑप्शन नंबर डी है सप्त सैंधव प्रदेश। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर है चार, वैदिक काल में मुद्रा का मानक था गाय, बैल, स्वर्ण या फिर लोहा? तो राइट आंसर हो जाएगा गाय। तो मुद्रा का मानक कौन था भाई? गाय था वैदिक काल में, ठीक है। बहुत अच्छे से लर्न करेंगे इसको, स्टार लगा के माइंड में सेट कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये क्वेश्चन। वैदिक काल में मुद्रा का मानक था कौन था भाई? गाय था। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, ऋग्वेद में उल्लिखित एकमात्र धान्य है तो यव, सर्प, ससर्प, ब्रीही या गोधूम। तो फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यव। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या कहता है फटाफट से देखिएगा। पूषण किसके देवता थे? शूद्र के, ब्राह्मण, जल या फिर नैतिक व्यवस्था? तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शूद्र। शूद्र बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है सात, वैदिक कालीन आर्यों का नायक था रुद्र, वरुण, इंद्र या फिर अग्नि? तो आर्यों का जो नायक था वो था इंद्र।
सी बिल्कुल यहाँ पर सटीक आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देख लीजिएगा आठ, ऋतस्य गोप किसे कहा गया? इंद्र को, पशुपतिनाथ को, अग्नि को या फिर वरुण को, है ना? तो राइट आंसर हो जाएगा आठ का ऑप्शन नंबर डी, वरुण को कहा गया। किसको? वरुण को कहा गया। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है नाइन, गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र जो कि सविता देवता को समर्पित है का उल्लेख किस ग्रंथ में है? सामवेद, कठोपनिषद, ऋग्वेद या फिर अर्थवेद। तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर दस है, वेदों में अघन्या किसे कहा गया? गाय को, बकरी को, असुर को या फिर सारथी को? तो अघन्या किसको कहा गया भाई? ये कहा गया है गाय को, यानी कि ए बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा आंसर हमारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ऋग्वेद में किस नदी को सबसे पवित्र मानकर नदी नदीतमा कहकर पुकारा गया? सिंधु को, सरस्वती को, गंगा या फिर यमुना को? तो राइट आंसर हो जाएगा बी, सरस्वती, क्योंकि सबसे पवित्र माना गया है सरस्वती नदी को। क्वेश्चन नंबर है बारह, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। भाई आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? ज्ञानी, देवता, श्रेष्ठ या फिर ऑप्शन नंबर डी है ऋषि। तो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर सी, श्रेष्ठ। क्वेश्चन नंबर है तेरह, ओके, हड़प्पा सभ्यता जिसे सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है की प्रमुख विशेषता है। भाई क्या प्रमुख विशेषता है इसकी? तो देखिएगा चार ऑप्शन आपके सामने हैं फटाफट से। नगर नियोजन, कांसे का प्रयोग, लेखन कला का आविष्कार या ऑप्शन नंबर डी है वैभवपूर्ण जीवन शैली। ओके, तो तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नगर नियोजन। ओके, तो नगर नियोजन बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चौदह। ओके, क्वेश्चन नंबर चौदह देखिएगा, मोहनजोदड़ो का अर्थ है प्राचीन स्थल, नदियों के बीच का स्थान, मुर्दों का टीला या फिर उपरोक्त सभी। तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा भाई राइट जो है ना मुर्दों का टीला। मोहनजोदड़ो मतलब मुर्दों का टीला कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हड़प्पा सभ्यता में कांसा बनाने के लिए तांबा खेतड़ी की खानों राजस्थान से आता था, जबकि टीन मंगाया जाता था। देखिएगा, खेतड़ी की खानों यानी कि राजस्थान से तो तांबा मंगाया जाता था, लेकिन टीन कहाँ से मंगाया जाता था? अफगानिस्तान से, दक्षिण अफ्रीका से, मेसोपोटामिया से या फिर मिस्र से। तो कहाँ से मंगाया जाता था भी? ये मंगाया जाता थे अफगानिस्तान से, टिन मंगाया जाता था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है सोलह, निम्न में से किस देवता की उपासना हड़प्पा वासी नहीं करते थे? पशुपतिनाथ की, विष्णु की, ऑप्शन नंबर सी है लिंग की या फिर योनि की। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सिक्स सोलह का बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विष्णु की। चलिए बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह की। ओके, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हड़प्पाई लिपि किस प्रकार की है? ध्वयात्मक, चित्रात्मक, भावात्मक, भावचित्रात्मक। तो सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भावचित्रात्मक। क्वेश्चन नंबर देख लीजिएगा अठारह। ओके, क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कहता है फटाफट से देखिएगा। किस मगध शासक ने अपने पिता को मारकर सिंहासन प्राप्त किया तथा उसे उसके पुत्र ने मारकर यही कार्य किया? ओके, बिंबिसार, उदयन, अजातशत्रु या फिर महापद्म नंद। ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा अठारह का option number C Ajatashatru. Question number देख लीजिएगा उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, जीवक नामक महावेद किसका राजवेद था? बिंदुसार का, उदयन, अशोक या बिंबिसार? तो उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B D Bimbisara. Question number देख लीजिएगा बीस, नंद वंश के किस शासक ने महाक्षत्रांत की उपाधि धारण की तथा स्वयं को क्षत्रियों का परम शत्रु घोषित किया? महापद्मनंद, नंदिन, घना धनानंद, ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी। तो बीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A Mahapadma Nanda. Question number देख लीजिएगा इक्कीस। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, नंद वंश के शासकों को किस जाति का होने के कारण नाचित कहा जाता था? वैश्य, नाई, ब्राह्मण या फिर रजक। तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई यहाँ पर इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी नाई। ओके, चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बाईस की। कालीबंगा किस राज्य में है? अब ये जो कालीबंगा वाला क्वेश्चन है ना भाई, इसको ना हमेशा हमेशा के लिए याद कर लीजिएगा, बिल्कुल बहुत बार पूछा जाता है, बहुत बार, ठीक है। तो इसको भूलना भी नहीं है बिल्कुल भी, किसी कीमत पे भूलना ही नहीं है, ठीक है। तो कालीबंगा किस राज्य में भी? गुजरात में, पंजाब में, राजस्थान में, फिर हरियाणा में। भाई सीधा सीधा हमें पता है ये ये राजस्थान में है, है ना। तो 22 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में। ओके, तो फ्रेंड्स आज की वीडियो का जो है ना हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेईस। प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग में एशियाई का, एशिया का व्यापार होता था? रेशम मार्ग, सूती मार्ग, हो ची मिन मार्ग या उत्तरापथ। ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा तेईस का ऑप्शन नंबर ए, रेशम मार्ग। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स फिर से मैं आपको बता दूं कि आप हमें Unacedmy पर फॉलो कर सकते हैं, मनोज कुमार के नाम से सर्च कर लीजिएगा और आपको सारे कोर्सेज मिल जाते हैं UPTET और CTET से संबंधित। और फ्रेंड्स लिंक आपको ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिएगा आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।